चत्तीसगर की ताजा खबर में स्वागत है दोस्तों तो इस समय की बड़ी खबर सामने आई है समय पर इलाज नहीं मिलने से युवक की गई जान चार गंटे तक परिजन करते रहे डॉक्टर का इंतजार चत्तीसगर के बीजापूर के जिला अस्पताल में एक युवक को सही समय पर इलाज नहीं मिलने से जान चली गई है जिसके बाद अस्पताल पर लापरवाही का आरोप लगाते हुए परिजनों ने जम कर विरोध प्रदर्शन किया इतना ही नहीं अस्पताल प्रमबधन के खिलाफ कारवाई करने की मान भी की है परिजनों ने पुलिस में इस मामले की लिखित शिकायत की है दरसल बुधवार की सुबह युवक मनीश साहू और बबलु की तबियत खराब होने पर परिजन अस्पताल लेकर पहुँचे परिजनों ने बताया कि सुबह 7 बजे से 11 बजे तक डॉक्टर का इंतजार करते रहे लेकिन कोई भी डॉक्टर अस्पताल नहीं पहुचा था OPD में सुबह 8 बजे परची परिजनों द्वारा बना ली गई थी लेकिन चिकित सक के इंतजार में बीमार युवक मनीश साहू 35 वर्ष की हालत बिगड़ते चली गई इलाज के अभाव में युवक की मृत्यू हो गई जिला अस्पताल की लापरवाही से गुस्साई परिजनों के साथ कुछ युवकों ने जम कर विरोध प्रदर्शन किया अस्पताल में डॉक्तर व कर्मचारी के खिलाफ ततकाल कार्रवाई की मान करने लगे दोपहर तीन बजे तक परिजनों ने अस्पताल परिसर के सामने कार्रवाई की मान करते रहे मामला शांत न होने पर तहसीलदार वर TISR यादव पुलिस बल के साथ अस्पताल पहुँचे और मामले को शांत कराने का प्रयास किया प्रशास्निक अफसर द्वारा आश्वासन की बात पर मामला शांत हुआ जिसके बाद परिजनों के द्वारा लापरवा बरतने वाले डॉक्टर व अन्य कर्मचारी पर थाने में एफायर दर्ज कराने लिखित में शिकायत की है